बच्चों आज मैं टेंथ क्लास के बच्चों के लिए आप्टिक्स में एक इंपोर्टेंट लेक्चर लेके आया हूँ और ये बहुत ही अच्छा लेक्चर होगा अगर आप इसे ध्यान से पढ़ेंगे तो आपका कम टाइम में ज्यादा सज्यादा चीज़ें रिकवर कर पाएंगे तो आज हम सुरू करते हैं आप्टिक्स को और आप्टिक्स मींस आप लोग जो 10th क्लास में लाइट पढ़ते हैं तो लाइट चैप्टर को हम लोग दो पार्ट में स्टडी करते हैं रे आप्टिक्स और वेब आप्टिक्स में तो रे आप्टिक्स का इस्पेसिली क्या है बच्छों आप्टिक्स है लाइट की स्टडी है तो अब हम लोग यहाँ पर लाइट की स्टडी को रे आप्टिक्स के फॉर्म में पढ़ेंगे केवल रे आप्टिक्स का एक पार्ट पढ़ेंगे वेब आप्टिक्स का पार्ट हम लोग 12th क्लास में जबाएंगे थप पड़ेंगे जैसा कि आपको नाम सही किलिए रो रहा है कि ये रे आप्टिक्स है तो रे आप्टिक्स में आपको पूरा लेक्चर पूरा चैप्टर आपको रे के फॉर्म में पढ़ना है तो सबसे पहले जब इस पूरे चैप्टर का सेंटरल स्टडी रे है तो अपनको सबसे पहले नीड यह ही कि हम ये जाने की रे क्या होता है तो रे को जानने के लिए सबसे पहले हम लोग रे की डेफिनिशन लेकिन उससे भी पहले मैं आपको light के definition बताना चाहता हूँ, what is light? So guys, आपने different different books में पड़ा रखा होगा light के बारे में, light is a form of energy, light is a form of energy which gives the sensation of visualization when it falls on the retina of our eyes. ये एक type के ऐसी energy है, जो कि हमारे आँख की retina के लिए sensitive होती है, और बहुत सारी energy आपने सुना होगा, heat energy, kinetic energy, बहुत type के energy होती है, उन सभी energy में कोई भी energy ऐसी नहीं थी, जो हमारे आँख की retina को affect करती हूँ, बट light एक ऐसी energy है, जो कि हमारे आँख की retina को especially effect करती है, इसमें और भी बहुत सारे nature होते हैं, बट इसका एक special nature होता है, जो कोई और type के energy नहीं कर सकती है, कोई और type के energy ऐसा nature सो नहीं कर सकती है, तो वो nature है आग की retina को हमारी eyes की retina को sensitive कर देना तो sensitive कौन करती है light अगर कोई भी energy हमारी आग की retina को sensitive करती है it means उसे हम लोग light कहेंगे इसलिए जब हम लोग light की definition लिखेंगे तो उसको यहीं से लिखेंगे light is a form of energy which gives the sensation of our eyes for the visualization देखने के लिए ये दिखाने के लिए एक ऐसा energy है जो हमें दिखाने के लिए help देती है तो सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ retina में हमारे पास दो type के cell होते हैं एक होते हैं कौन cell और दूसरे होते हैं cylindrical cell तो जो light की intensity है वो cylindrical cell उसके लिए responsible होते हैं इनर्जी को detect करने के लिए responsibility किनके पास होती है cylindrical cell के लिए हमने ये देखा है कि cylindrical cell जो eyes के होते हैं वो electric field vector से affected होते हैं actually हमारे सामने एक question आएगा कि आखिर ये light है क्या चीज़ आप सोचिए आपके मन में भी बहुत पार ऐसा आता होगा कि light आखिर है क्या चीज़ जो हम देखते हैं अचानक से bulb जला तो light रोसनी हमारे कमरे में फैल गई और bulb बुझ गया तो एकदम से सारी जो energy थी पता नहीं कहां गायब हो गई कभी-कभी ऐसे question आते हैं कि अगर light एक bulb से continue थो की जा रही है कमरे के अंदर और अचानक से light चली गई तो कमरे के अंदर क्या हो गया एकदम अंदेरा हो गया light कहां गायब हो गया यह में कुछ नहीं पता चलता से बहुत सारे question हैं तो आज इन question को हम लोग जानने की कोसिस करेंगे तो मैं आपको यह बताना चाहता हूँ बच्चो कि जो light है वो दो पार्ट से मिलकर बनी हो यह एक है electric part दूसरा है magnetic part इसलिए इनको हम लोग electromagnetic waves भी कहते हैं इनमें electric field और magnetic field waves के form में चलते हैं एक दूसरे से perpendicular और wave जिस तरफ light चलेगा उसके दोनों perpendicular होते हैं suppose यह हमारे पास electric field है यह हमने इसको कोई axis माल लिया इधर यह z axis है और इस तरफ magnetic field vector होंगे और इस तरफ speed of light की direction होगी direction होगी light की means जो electric field vector होंगे वो इस तरह से wave के form में चल रहे होंगे और जो magnetic field vector होंगे वो इस तरह से चल रहे होंगे मतलब जो electric field के oscillation है वो इस तरह से हो रहे होंगे और जो magnetic field के oscillation है वो इस तरह से हो रहे होंगे आप यूँ समझ सकते हैं कि electric field जैसे आप के पास string होती है और आप उसे यूँ जटका मारते होती है इस तरह की wave प्रेड्यूस होती है वैसे ही हमने एक हाँ से जटका मारा होता तो wave इस तरह से प्रेड्यूस होती है इसी तरह हाथ में पकड़के मैं horizontal यूँ गुमा दूँ ऐसे इस तरह से इला दूँ तो wave इस तरह से चलेंगी इन दोनों को मिलाने से जो इन दोनों को एक साथ combine करने से जो हमको wave नजराती है इनकी frequency और wavelength सेम होती है मतलब जितने टाइम में यह oscillation यह एक लोग travel करेगा उतने में यह इधर से लोग travel कर लेगा दोनों साथ साथ चलते हैं एक vertical मानलों चल रहा है तो दूसरा कैसे चल रहा होगा horizontal में चल रहा होगा इन दोनों को मिला देने से बनती है light इसी को हम लोग electromagnetic waves कहते है electric और magnetic यह magnetic field को B से denote करते हैं electric field को E से तो इसलिए इनको हम लोग electromagnetic waves कहते हैं तो अब हमारे सामने question यह आता है कि अगर यह waves थी तो हमने इनको ray क्यों call किया अगर यह waves थी तो हमने इनको ray optics क्यों नाम दिया हमने इनको wave optics ही क्यों नहीं रहने दिया तो मैं आपको बताना चाहता हूँ आपने जो visible light सुना होगा उसमें जो wavelength होती है visible light की जो wavelength होती है वो wave gear होती है विब गयोर के according होती है 7 color से मिलकर बनी होती है विब गयोर 3 और 7 जो red होती है उसकी approximate 7800 एंगे स्ट्रॉम वेब लेंथ होती है और जो violet होती है इसकी सबसे कम होती है visible light में और यह होती 3900 एंगे स्ट्रॉम यह क्या होती वेब लेंथ यह वेब लेंथ का range है मैं आपको बताना चाहता हूँ बच्छो कि जो wavelength है वो आपने 9th class में तो पढ़ाई होगा एक क्रिष्ट से दूसरे क्रिष्ट के बीच का distance या एक ट्रप से दूसरे ट्रप के बीच का distance इसका सबसे जनरल फार्मूला अगर आप याद रखना चाहो तो कोई भी वेब अगर आपको transverse दे दी जाए तो उसमें कोई भी दो पॉइंट जो same face पर हो जैसे face का मतलब होता है उनका mean position से displacement direction of velocity ये सारी चीजे मतलब complete information जो quantity देती है उस information का नाम है face face means एक टाइब की complete information तो suppose अभी ये particle उपर जा रहा है तो इसी के साथ वाला ये वाला particle सी टाइम पर नीचे जाएगा लेकिन ये वाला इसी के साथ उपर जाएगा क्योंकि अगर आप wave को यहां से देखो तो आपको इस तरह की नज़र आ रही है फिर आप यहां से देखो तो भी वैसी नज़र आ रही है कहा जाएगा कि इन दोनों की direction of motion displacement सब बराबर है हलागी इसका displacement इसके equal है लेकिन इसका direction उल्टा है motion of direction जो है इसकी इस से opposite है इसलिए यह और यह same face में नहीं कहा जा सकते है इसी तरह से यह वाला और यह वाला same face में नहीं होंगे clear? यह और यह same face पे होंगे तो इन दोनों same face में oscillating particle के बीच में जो distance होती है वो wavelength होती है तो आप ज़रा देखो जो आप लोग यहां crest से crest के बीच का distance wavelength लेते थे इसमें भी क्या है? इसका velocity भी 0 है लेकिन maximum displacement amplitude के बराबर है यहां भी maximum displacement है क्योंकि highest point है तो यह maximum displacement amplitude के बराबर है और यह भी इस समय में momentally rest पर होंगे तो इन दोनों की position एक जैसी है इसी तरह से इन दो point की भी position एक जैसी है दोनों same face पर हैं इसलिए इनके बीच का भी wavelength जो है वो lambda है आप देख सकते हैं कि जो हमारे पास visible light है उसकी wavelength 3900 angstrom से 7800 angstrom के आसपास होती है इसकी sharp boundary clear नहीं है हर type की books में अलग-अलग आपको देखने को मिलेगा 4000 से 8000 के बीच में ऐसा लिखा हुआ मिलेगा क्योंकि sharp boundary defined भी नहीं की जा सकती 3900 angstrom से 7800 angstrom के approximate इन दोनों values के बीच है मतलब जो हमको सब जो आख से दिखाई पड़ेंगी उन waves की highest wavelength इतनी हो सकती है या lowest wavelength इतनी हो सकती है मतलब ये किसी के लिए जादा होंगे तो किसी के लिए कम होंगे इनकी length कम जादा होगे wavelength का मतलब ये length सभी colors के लिए अलग-अलग आएगी ये violet होता है ये indigo होता है ये blue होता आपने पड़ा होगा इनको और इस तरह से red होता है तो सबसे बड़ी wavelength red color के लिए मिलती है हमको फिर भी आप इसके साथ देख रहे हैं कि यह हमने angstrom मिली है अगर आप इसको भी देखें तो 7.8 into 10 to the power minus 10 मैंने यहाँ पे point लगा लिया तो 3 और बढ़ जाएंगे तो minus 7 meter होगा अभी भी minus 7 meter आप इसको देखें तो 0.7678 into 10 to the power minus 6 meter भी लिख सकते तो इसको micron यह one micron भी नहीं है यह micron बन जाएगा तो यह जो wavelength है वो one micron भी नहीं है उस wavelength के लिए जो सबसे ज़्यादा है जो सबसे बड़ी से बड़ी wavelength है वो भी one micron आपकी नहीं है तो यह कह सकते हैं कि one micron तो हमको आख से दिखाई भी नहीं पड़ेगा जो bacteria वगरा होते हैं हमारे हाथ में वो one micron के order के होते हैं और हमको आख आख से साधरन नजर नहीं आते हैं तो यह one micron से भी छोटा तो यह तो बिलकुल ही नजर नहीं आएंगे तो अगर कहीं wave होती भी तो यह wavelength इतना छोटा होता कि wavelength हम बता ही नहीं पाते हैं कि यह वाला point यह वाला point एक दूसरे से कुछ distinctly अलग-अलग भी हैं या दोनों एक ही में चिपके हुए हमेनी आख से साधरान आख से देख करके हम नहीं बता सकते हैं दूसरी एक चीज और है कि light को हम देख भी नहीं सकते एक यह बहुत बड़ा drawback है वैसे तो light हमको सब चीज दिखाती है जितनी भी चीज़े हम देख सकते हैं उन समय light help करती लेकिन इटसेल्फ यह क्या है एक dark है so light is itself a dark but it helps to visualize the things तो बच्चो एक तो दिखती नहीं है problem यह दूसरी चीज यह है कि अगर दिखती भी होती तो 10 to the power minus 6 meter का wavelength है तो हम इसको distinct ही नहीं कर सकते थे अलग-अलग मतलब अभी आप से हम कहें कि आप बताओ क्या यहां पर अलग-अलग यह waves देख पा रहे हो तो आपको दिखाई पड़ रहे हैं इन waves के बीच में कुछ wavelength है और पास-पास में हो जाएं हम पूछें अभी दिखाई पड़ रहे हैं आप कहोगे सर अभी भी दिखाई पड़ रहे हैं मैं और पास-पास में कर दूँ और फिर पूछो तो आप कहोगे अप सर थोड़ा clear नहीं आ रहा है और ऐसे ऐसे करते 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 हिलाते रहें और ऐसे आगे करते आप पूछें आपसे इन में वेबलेन था क्या तो आप को कि सर यहां थोड़ा किलियर दिखाई पड़ रहा था है इसमें और कम किलियर हो रहा था यहां और कम किलियर है और यहां तो बिलकुल भी किलियर नहीं है यह वही केस है यह वही केस है जहां पर आपको किलियर समझी नहीं आ रहा है कि वेब है, यहां तो वेब नजर आ रही, यहां वेब नजर आ रही, यहां वेब थोड़ा सा में कम पैटर्न नजर आ रहा वेब का, लेकिन यहां तो हमें वेब का पैटर्न ही नजर नहीं आ रहा, तो इसलिए जब भी कहीं रे हमारी आँग पर आ रही होती है, या कहीं से र चल भी रही होगी मालो हम लोग कोई laser light मार दें तो laser light बहुत सारे race का combination है तब भी हमको एक straight line नजर आती उसके अंदर wave नजर नहीं आती लेकिन actual में उसके अंदर बहुत सारी ऐसी wave है अगर मैं कहूं कि एक यह laser beam है तो laser beam के अंदर ऐसी बहुत सारी waves है यह देखिए इस तरह की बहुत सारी beam होगी waves होगी लेकिन फिर भी हमको यह एक पूरी ray नजर आती है इसका reason यह है कि यह जो wavelength है वो इतना छोटा है कि वो हमको ray ही नजर आएगी मुझे इस तरह की ray नजर आएगी तो भले ही यह wave होती है बट जब इनका हम observation करेंगे तो यह हमको ray नजर आएगी इसलिए हम लोग light के इस observable phenomena को हम लोग ray optics का नाम देते हैं लेकिन जब इसके अंदर आप और जाएगे तब यह wave optics में इसकी study करेंगे मतलब जब इसके अंदर घुसके study करेंगे तब आपको wave form में इसकी study करनी पड़ेगी लेकिन अभी हम चुकि इसमें सारे observation ले रहे हैं ऐसे जो हमें साधनर तोर पे दिखाई पड़ते हैं एक नजर मारा एकदम मोटा मोटा idea जो लिया तो उस idea के basis पर हमको ये ray ही नजर आएंगी तो बच्चो मैं समझता हूँ आपको ray clear हो गई ray और wave में क्या difference था और हम ray क्यूं लेते हैं ये भी आपको clear हुआ होगा बच्चो मैं आपको ये भी बताना चाहता हूँ कि आप proper definition क्या होनी चाहिए ray की तो proper definition क्या होनी चाहिए आप लिखते रही है ये सारी बात है तो ray क्या होती है ray is the path of light या the path which light traced तो जिस path से light चलती है जैसे light तो actually में wave के form में चलेगी बट हम माल नहींगे ये wave ऐसे चल रही है तो ये ray होगी इसकी property है कि ray हमेशा ही straight होती है मेरे हाथ से तो टेड़ी बन सकती है बट ये ray straight line में चलेगी ये तब तक ray straight line में चलेगी जब तक कोई medium ना आ जाए दूसरा medium ना आ जाए अगर ये uniform homogeneous medium है तो फिर ये ray अपनी direction को नहीं बदलेगी और तभी तक ये direct ray 1 रहेगी मालव भी ये ray जैसे आपने पढ़ा था कि एक medium से दूसरे medium में आपने generally observe भी किया होगा कि जब एक medium से दूसरे medium में light डाली जाती है तो अपने path से bend हो जाती है तो अभी इस ray का नाम क्या लेते थे हम लोग incident ray और इसका क्या नाम लेते थे refracted ray energy वही है जो energy यहां से चलके यहां तक जा रही हो energy वही है but इसके name बदल गए इसको incident ray बोला और मैंने इसको refracted ray बोला ऐसा क्यों किया उसका कारण यह है ये direction कुछ और थी और ये direction कुछ और है और भी कई सारी property भी इसकी बदल सकती है तो especially ray तब तक है जब तक उसकी wavelength, frequency और direction ना change हो तब तक उसे हम ray मानेगे और जिस point पर वो change कर लेगा फिर वो दूसरी ray में convert हो जाएगा वो दूसरी ray के नाम से जानी जाने लगेगी तो मैं समझता हूँ, यह बात आपको बिल्कुल किलियर होगी कि एक medium से दूसरे medium में जब जाएगी तब ही उसकी properties में change जाएगी कौन सी property में change जाएगी यह भी ध्यान देना है हमको कि इस पर आपको ray optics में कुछ question मिल सकते है 10th board में भी मिलते है जैसे हमको पता है कि एक crust से दूसरे crust या एक truck से दूसरे truck के बीच का wavelength है तो जब medium में जाती है एक medium से दूसरे medium में तो इसका wavelength change होता है कैसे change होता है wavelength हम लोग wave का step मानते है जैसे अपन लोग चलते हैं यह चले एक step, दो step ऐसे अगर हमारे साथ में कोई बहुत छोटा बच्चा चल रहा हो तो उसके step छोटे होंगे और मेरे step बड़े हैं हम दोनों साथ साथ चलें और जब वो अपना left पैर उठाता है तब मैं भी अपना left उठाता हूँ जब मैं अपना right उठाता हूँ तो भी right उठाता है एक साथ हम दोनों पैर उठाते हैं एक साथ दोनों पैर रखते हैं लेकिन तब भी हमारे speed उस छोटे बच्चे से ज़्यादा होगी क्यों ज़्यादा होगी क्योंकि मेरे step की length ज़्यादा है तो दो wave एक साथ चल रही हूँ एक साथ है complete हो रही हूँ ऐसे एक ये wave चल रही है और इसी के साथ एक और wave चल रही है इसमें एक, दो, तीन ऐसे fourth कुछ है one, two, three ऐसे fourth है एक साथ दोनों चल रहे है ऐसे इस तरह से ऐसे यहाँ गया फिर जब यहाँ आएगा तो यहाँ जाएगा फिर यहाँ, फिर ऐसे फिर ऐसे फिर ऐसे तो एक साथ step हो गई है तो जितने time में इसके ये crest बनेंगे, जितने crest मालो कोई time मैंने delta T select कर लिया तो delta T में इसके कितने crest बने, एक, दो, तीन crest बने, उतने ही time delta T में, जितना ये time था, उतने ही time में यहां भी कितने क्रिष्ट बने 1, 2, 3, 4 यहां थे 1, 2, 3, 4 यहां बने तो इस light ने ज़्यादा cover कर लिया length और इस light ने कम length cover किया क्यों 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 क्योंकि एक का step ज़्यादा लंबा है step means इसका wavelength ज़्यादा long है और इसका wavelength इसका lambda 1 suppose करते हैं इसका lambda 2 तो lambda 1 small था, lambda 2 greater था तो इस तरह से हम देख सकते हैं जिसका wavelength ज़्यादा होगा step बड़ा होगा उसकी speed भी ज़्यादा आएगी इसलिए हम लोग यह देखते हैं कि जो light की speed है वो किस पर depend करती है? सपोज हम लोग यहां C सही से denote कर लें तो यह lambda पर depend करती है, proportionality अटाएंगे, एक constant आ जाएगा और इस constant को हम लोग F से denote करेंगे यहां पर F जो है वो frequency होती है तो especially C के वर wavelength पर depend करती है, speed जो होती है light की वो wavelength पर depend करेगी, इस frequency पर depend नहीं करेगी अब गोगे सर फ्रिक्वेंसी पर depend क्यों नहीं करती obviously तो मान लोग अगर frequency किसी की ज़्यादा है और उसका wavelength दो कब सेम है दोनों wavelength का wavelength सेम है, frequency की कम एक की ज़्यादा है उस case में तो हो सकता है, लेकिन जब light एक medium से दूसरे medium में जाएगी तो light वही है, जिस source से आ रही थी यहाँ पर कोई source, suppose यहाँ पर bulb जल रहा था तो इस bulb से light आ रही थी इस से तो energy का source इस energy और इस energy दोनों का source सेम था और जो frequency होती वो source की property होती है वो path यह medium पर depend नहीं करती है, suppose इसकी frequency f थी तो फिर इस वाली wave की frequency भी इसकी भी frequency f रहेगी और इसकी भी frequency f ही रहेगी बट wavelength आपका change मिल जाएगा यहाँ पर lambda 1 होगा, तो यहाँ पर lambda 2 होगा तो wavelength आपको change मिल लेगा frequency नहीं बदलेगी, तो जब medium बदल देते हैं तो frequency change नहीं होती, frequency constant रहेगी और medium बदल जाने की वज़े से speed of light भी change हो जाती है तो इसलिए हम लोग याद रखें, speed of light के लिए f lambda हम लोग formula यूज़ करेंगे यहाँ frequency change नहीं करेंगे, wavelength चेंज करेंगे मतलब उसका step छोटा या बड़ा हो जाएगा आपको ऐसे सड़क पे दोड़ा दिया जाए, एक दाम smooth सड़क होगा तो आप बहुत लंबे-लंबे कदमों से दोड़ोगे और कई घास पड़ी हो खूब बड़ी-बड़ी और उस घास में आपको दोड़ाया जाए आपके कमर से घास और दोड़ने के लिए बोल दिया जाए तो आप इतने लंबे कदमों के साथ वहाँ नहीं दोड़ पाओगे तो वैसे ही, मतलब जो abstract medium होगा जिसकी density ज़्यादा होगा, जो denser medium होगा वहाँ पर step छोटे हो जाएंगे और जहाँ पर बढ़िया smooth medium मिलेगा कम density वाला medium मिलेगा वहाँ पर light of speed बहुत ज़्यादा होगी यहाँ density का मतलब है optical density से material density अलग होती है और optical density अलग होती है दोनों चीज़ें अलग होती है इस बात को हम लोग जब reflection of light पढ़ेंगे तब इसको detail में चर्चा कर लेंगे बट अभी इतना समझ लो कि light एक medium से दूसरे medium में जाती ही तो wavelength change होता है उसकी frequency में कोई change नहीं आता है तो यह थी basic property of light और इनको जाने बिना हम लोग light ray optics को नहीं समझ सकते वैसे समझने को हम रट लेंगे बट हम उसकी real feeling नहीं ला पाएंगे तो बच्चो आप लोगों की यह special demand थी कि मैं कुछ आपको special lecture दूँ तो इसलिए मैं आपको feeling देना चाहता हूँ कि असल मैं आपको light की feeling कब आएगी तो बच्चो फिर से आते हैं कि ray के बारे में हमने जान लिया ray क्या एक type का path है जिससे light travel करती है actually मैं हम देखेंगे तो यह light straight line ही चलेगी इसके अंदर एक बहुत ही छोटे wavelength वाली wave इसके अंदर से चल रही होगी बट अभी हम इसको ray कहेंगे ठेके बच्चो तो अब ray के बाद चोंकि इस पूरे chapter में हम लोग ray optics ही पढ़ने वाले हैं तो सब कुछ ray से defined होगा यह बड़ी गात है इसलिए इसका नाम ray optics है अगर आपको ray की definition, ray से related definitions आपको आ गई तो आपको बिल्कुल भी रटना ही नहीं पढ़ेगा आप सोचो क्यों नहीं रटना पढ़ेगा क्योंकि ray optics है सब कुछ ray से defined होगा आप दो, तीन definition याद कर लीजिए और आपको कुछ भी नया याद नहीं करना पढ़ेगा कैसे? सिखते हैं, मैं आपको बताऊंगा कैसे? तो सबसे पहले ray में हम लोग beam पढ़ते हैं beam या bundle of light तो आपको obviously पता ही है जैसा कि नाम से बिलकुल किलियर है कि बहुत सारी ray का bunch bunch of rays तो ये क्या होता है? bundle of rays या beam ये हमारे पास इसकी definition में आप लिखना चाहें तो the bundle of light और bunch of light is known as beam ये हमारे पास three type की मिलेगी हमको physics में चाहे आप 12th पढ़िए, चाहे 11th पढ़िए कुछ भी पढ़िए, आपको beam या light three type की नेचर मिलेगा एक होगा converging beam converging beam और दूसरा होगा diverging beam diverging beam और एक होगा parallel beam parallel beam तो बच्चों converging beam का मतलब ये है कि अगर हम light race की direction में आगे बढ़ें ध्यान रखना जो मैं बोल रहा हूँ है ये लिखना है आपको ये किस direction में आगे बढ़ रही है इस तरफ अगर आप इन direction में आगे बढ़ो तो इनके बीच का diameter जो है न वो कम होता जा रहा है दिखिए convergence और इन बीम इस बीम का नाम होगा converging beam converging beam और जहां पर आपको एक converge होती भी फीलो वो converging beam होगी दूसरा है definition diverging beam तो ऐसे बहुत सारी अगर race होती तो बहुत सारी है बहुत सारी तो नहीं बना सकते तो यह आपको इस तरह से फैलती भी मैसूस होगी मतलब अगर इनकी direction में चलने की कोशिस करो किस direction में जा रही है इस तरफ जा रही है दिख रही है हमको अगर हम इसी direction में चलेंगे तो इनके बीच का diameter continue increase कर रहा है तो यह जो point होगा उसका नाम होगा point of divergence और यह कैसी beam होगी? diverging beam ठीक है बच्चो? तो यहाँ पर हमको यह diverge होते वे फील हो रही है यहाँ पर arrow बनाना बहुत जरूरी है क्योंकि हमें तभी पता चलेगा कि direction काउन सी है और यह arrow बीच में बनाते हैं देन रखना किनारे नहीं बनाते हैं किनारे का मतलब limit हो गई वो उसकी length fix हो गई यह कहीं तक भी जा सकती हैं जाने को रास्ता मिलता रहेगा जाती रहेंगी तो यह इसलिए arrow को हम लोग बीचे बनाते हैं और straight line बनाते हैं arrow बनाना जरूरी है क्योंकि arrow सही पता चलता है कि हमने ray बनाई है otherwise आपको एक straight line ही नजार आएगी यह straight line है बट यह arrow है इसमें arrow लगा हुआ है इसलिए इसे ray कहेंगे हम यहां ray optics पढ़ रहे हैं तो ray में arrow लगाना बहुत मस्त है अगर आपने exam में ray नहीं बनाया तो वो question आपका गलत मान लिया जाएगा इस तरह से बच्चों अगर हम आगे देखें जैसा कि parallel beam के नाम से clear है कि अगर light rays के बीच का distance change ना हो तो यह parallel beam होगा मतलब हम आगे बढ़ते रहेंगे इनकी direction में लेकिन इनके बीच का diameter change नहीं होगा तो एक line में हम सब को define कर सकते हैं एक एक करके एक कि बीच कर रहें पऎशाल है कि बीच कर यह परंवेश जैसे कि हम ट det acknowledge और मिल्क टार प्यह जरेकर परिस्तों आगे शवाम पाइब प्यहां पंगारा प्यह जोजाम चिप्रल से आप तो आट पिर सेर्जार नहीं होगा ऑे मेतिया में साक्षल ण्य charisma over the beam is called what parallel beam, okay, मैंने आपको बोला कि आपको सारी चीजे रे से डिफाइंड करना है, means सब कुछ अब आप की ये तीन definition ही काम आने वाली है, आपने आपको बहुत सारे teacher, बहुत सारे लोग आपको बताते होंगे, लाइट में, ये object है तो इसका image कहा होगा, real होगा, image की virtual होगा, object real है या virtual है, तो वहाँ पर आपको सिखाय जाता है कि अगर उल्टा बने, तो image सीधा, उल्टा बने image तो वो real होगा, और अगर सीधा बन जाए तो वो virtual होगा, ये बिल्कुल गलत बात है, अगर image उल्टा है तो वो virtual भी हो सकता है, real भी हो सकता है, दोनों case हो सकते हैं, इसी तरह से अगर image उपर, principle axis के उपर side है, तो वो real भी हो सकता है, virtual भी हो सकता है, वो logic गलत है, मैं आपको बताऊंगा, real और virtual actually में कैसे होते हैं, तो सबसे पहले यहाँ पर हमारी definition आएगी object की, अब आप सोचोगे सर, ये object कौन पढ़ाता है, ये पढ़ाने की क्या जरूरत है, ये तो कोई पढ़ाने वाली चीज़ नहीं हम तो देखते हैं, object हम सब जानते हैं, तो object को जब हम optics में define करते हैं, तो object का मतलब ordinary object से नहीं होता है, material object से, तो ordinary material से मतलब नहीं होता है, अगर object की बात कर रहे हैं, जैसे हमारी chair, table, board, chalk, duster, ये सब ordinary material की object हैं, इनसे हमारा optics का कोई लेना देना नहीं, optics का मतलब है, जो light source होते हैं, या जो light के लिए defined हैं, जो in beam के लिए defined हैं, वो object है, actually में वहाँ पर object जैसी कोई चीज नहीं हो, लेकिन हमको ऐसा feel आने लगे कि यहाँ से light निकल रहे हैं, तो object हो जाएगा, तो object ये definition क्या होनी चाहिए, ये important है, यहाँ पर, तो object जो है, वो defined होता है, it is, बहुत important lesson है हमारा, it is defined by incident race, अब incident race से defined होता है, मतलब हमें जानना होगा incident race क्या होती है, इसी तरह से image जो होता है, वो defined होता है, it is defined by reflected और refracted race, incident का मतलब होता है, towards obstacle, वो race जो obstacle की तरफ आ रही होती है, towards, जो अपने obstacle कंसीडर किया है, उसकी तरफ आ रही होती है, और image उन light race से defined होता है, उन्हें reflected या reflected कह सकते हैं, जो away from the obstacle होती है, ये चीद ध्यान रखना है हमको, तो इस तरह से हम लोग image और object के दो-दो form पढ़ेंगे, एक real और दूसरा virtual, तो यहाँ पर सबसे important बात यह कि क्या real होगी, क्या virtual होगा, हमको ये तो पता चल गया है कि जब incident रही होगी, तो वो object को define करेंगी, और जब refracted रहोंगी, तो वो image को define करेंगी, refracted या reflected, आपको मैं एक छोटा सा concept समझाता हूँ, समझने कोशिस करिए, आपको यहाँ से पता चल जाएगा, suppose ये कोई medium है, ये medium 1 है और ये medium 2 है, ray इस medium से आ रही है, तो जब इस medium को complete कर लेगी, इस medium में inter करने वाली होगी, तो पहले इसके interface से टकराएगी, इन दोनो medium के, तो इस interface को, पॉइंट आफ इंसिदेंस माल लेते हैं, क्या माल लेते हैं, point of incidence, interface point को, जहाँ पर वो light ray आके fall होती है, तो इंटरफेस का वो point जहाँ पर light fall होती है, उसको हम लोग point of incidence कहेंगे, तो point of incidence की तरफ, यह जो light आती है, उसको incident ray बोलते हैं, क्या बोलते हैं इसको बच्चो incident ray, और जो medium में आंदर इसको फाड़ के घुस जाती है, तो इसको fracted rays, यह इसको हम लोग refracted rays, मतलब फाड़ के घुसी और फिर से चलने लगी, जैसे यहाँ चल रही थे, restart कर दिया फिर से यहाँ, जैसे घुसी तो एक बार अपनी direction को change करेगी, और गुस्ती चली जाएगी, इसलिए इसका नाम है refracted rays, और अगर यह इसी medium में वापस चली जाती, यह medium 1 में ही वापस चली जाती, तो यह होती है reflected ray, क्या होती है, यह सब आपको याद रखनी पड़ेगी, reflected ray, तो यह reflected ray, यह reflected ray, यह incident ray, और जिस point पे आके fall होती है, उसको हम लोग बोलते हैं, point of incidence, यह कौन सा point हुआ, point of incidence, अगर आपने इसमें normal डाल दिया है, point of incidence में, अक्सर हम लोग normal डाल के study करेंगे, तो इसलिए normal on the point of incidence बोलेंगे, normal on the point of incidence, तो इतनी information है, अब आप देखें, इस point of incidence या obstacle की तरफ, कौन आ रही हैं, यह वाली रे, इसलिए इनका नाम incident है, इससे दूर कौन कौन से जा रही है, यह भी दूर जा रही है, यह भी दूर जा रही है, इस point से, यह इधर जा रही है, यह इधर जा रही है, दूर जा रही हैं इससे, आवे, यह इधार अवे यह इधार अवे इसलिए आवे जाने वाली रेज होती है वो किसको बनाएंगी इमेज को बनाएंगी मतलब अगर इमेज बन सकता है तो इन तीनों में से किससे बन सकता है इससे भी बन सकता है और इससे भी बन सकता है इससे भी image बन सकता है इससे भी बन सकता है लेकिन इससे क्या बनेगा object इस obstacle के लिए तो ये ध्यान रखना है कि image किन से बनेगा object किन से बनेगा ये बातें आप लोग note कर लीजे और बहुत important है तो आप मुझे उमेद है कि आपको reflected, refracted या फिर incident से कोई भी confusion नहीं होगा आप इससे note कर लीज़े अब बच्चों मैं आपको बताता हूँ real object जो object है हमारे पास वो दो type का object हमको पढ़ने को मिलेगा इस optics में एक number का question इसमें भी पूछा जाता है जब आप board का exam देने जाओगे तो उसमें one mark का question के वल उसके real या virtual होने पर पूछा जाएगा तो एक real object होता है हमारे पास और दूसरा क्या होता है virtual object तो real object हमको पता है अगर हमें object define करना है तो पक्का ये incident ray ही बताएंगी हमको incident ray से ही defined होगा तो incident ray में से कौन सी ray ऐसी होगी जो real object को define करेंगे और कौन सी एसी ray होगी जो virtual object को define करेंगी तो एक बार में आप समझ लीजे बहुत important बात है यही real और virtual होने की parameter है इसके अलावा कोई और तरीका अगर आपको बताता है यह real, यह virtual तो वो बस आपको रटाएगा हो, वो concept बदलते जाएंगे, बट यह concept lifetime कभी नहीं change होने वाले है तो real object क्या होगा जैसे यह हमारे पास suppose कोई obstacle है, obstacle का मतलब कुछ भी हो सकता है, कोई medium का interface surface है दो medium का interface surface हो सकता है prism का surface हो सकता है, lens का हो सकता है, mirror का हो सकता है कुछ भी हो सकता है तो हमको पता है कि incident इसकी तरफ जा रही है तो अगर incident रे कुछ ऐसा जाएं, ऐसा, ऐसा करते हुए, आप देख रहे हो तो मैंने arrow इस तरफ बनाए है, तो obstacle की तरफ जा रही है, कैसा जा रही है, तो यह कौनसी ray हो है, incident, लेकिन incident ray में भी कौनसी incident ray, जो diverging है, कौनसी है, diverging, अगर diverging incident ray किसी point से जाती है, तो point of divergence है, point of divergence, this is known as real object, तो जिस point से यह light rays diverge होते वे फीलो, वो real object होगा, लेकिन ध्यान रही है, ray incident होनी चाहिए, इसी तरह माल लो यह obstacle होता, और इस बार ray तो incident है, मतलब ray इसकी तरफ आ रही है, आप देखिए, लेकिन यह obstacle ने बीच में इनको रोक लिया, ना रोकता तो क्या होता, यह ray कहाँ जाती, यहाँ पे जाके मिल जाती, यह हमारे पास obstacle था, नहीं रोकती तो क्या होता, यहाँ पे जाके मिल जाती, आप देख रहे हैं कि इनके बीच का diameter continue क्या हो रहा है, कम हो रहा है न, तो कौन सी रहे हैं यह, converging race, कौन सी रहे हैं, converging race, मजा रहा है, तो यह कौन सी हो गई, converging race, तो converging race किसको बताएंगे, virtual object, तो point of convergence होगा, point of convergence, this point of convergence is known as virtual object, यह है definition original, object के real और virtual होने की, तो real का होगा, जब यह diverging incident रहे होंगी, virtual का होगा, जब यह converging incident रहे होंगी, तो आप यहाँ पर definition में लिख लीजिए, object की, दोनों, इस object की definition क्या होनी चाहिए, यह definition virtual के लिए रहेगी और यह definition real के लिए रहेगी, लेकिन अगर हम general definition object की बोलें, तो object is the point of convergence, point of convergence or point of divergence, तो object is defined as the point of convergence or point of divergence, and what would be the definition of real object, real object is the point of divergence of incidentries, and similarly, virtual object is defined as the point of convergence of incidentries, इसी तरह से बच्चों, अब हमारे पास अगला point है image, image, तो image में क्या होता, यह किस्से defined होगा, आवे जाती ही raise, आवे मतलब या तो reflected raise होंगी, आवे जाने का मतलब क्या, reflected raise होंगी, या फिर refracted raise होंगी, reflect होके, rebound होके वापस चली जाती है, तो उनको reflected कहते हैं, और जो उसी medium में गुश जाती हैं, उनको refracted, तो यह दोनों ही रे image को बना सकती हैं, object की तरह, image भी हमारे पास दो type का होता है, एक होता real image, और दूसरा होता है virtual image, तो बच्चों इस बात को बहुत ध्यान से पढ़ेंगे कि real और virtual होने के parameter क्या है, जनरली आपको सिखाया जाएगा, कि अगर principal axis के उपर मिले, तो real image नीचे उपर मिले, तो virtual image नीचे मिल जाए, तो real ऐसा कुछ नहीं है, कहीं पर भी हो सकती है, real और virtual होने की ये parameter है, तो real image क्या होगा और virtual इसकी definition, object की definition से थोड़ा सा opposite कहीं जा सकती है, हलांकि ये reflected ये refracted race से defined है, तो मतलब अगर हम ये कोई obstacle ले ले हैं, तो इतना तो तह है कि अब obstacle से हमको reflected ray कैसे बनाने, इससे दूर जाती हुए, तो दूर जाती हुए, या तो इधर बना दें, या तो इधर बना दें, अगर मान लो, इधर सपोज इधर बना दिया मैंने, ऐसे, और मैंने arrow ऐसे लगा दिये, तो यहां से clear हो गया ना, अभी ये इससे दूर जा रही है, तो दूर जाने वाली कौन सी हो सकती है ये, या तो reflected हो सकती है, reflected ray हो सकती है, या फिर कौन सी हो सकती है, रिफ्लेक्टेड रेस आप सोचो कि सर हाँ रहेंगी कोई एक ही हम कैसे जाने कि रिफ्लेक्टेड है या रिफ्लेक्टेड है तो वो आपको कंडीशन से पता चल जाएगा सपोस्स मेरे पास यह लेंज होता और यहां से कोई रेस तरह से आ रही है एसे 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 और फिर यह जाके ही हूं मिल गई तो हमने यह वाली देखें जो इनसे दूर जा भी हमने इनसे कोई लेना देना नहीं है क्योंकि हम image पढ़ रहे हैं तो image के लिए यह वाली responsible है जो इनसे दूर जा रहे हैं यह obstacle है कोई lens है मारा जैसे तो इसे जो दूर जा रहे हैं सिर्फ वो define करेंगे image को तो इसलिए मैंने अभी यह वाली दिखाई है आप सोजोगे सर क्या ऐसा भी कभी हो सकती लौट के भी आ सकती इससे वो भी तो दूर होंगी तो ऐसा figure भी हो सकता था इसमें अगर हमेरो ऐसा बना देते यह कोई obstacle होता हमारे पास तो ऐसा भी हो सकता था तो भी हमारे पास real image होता यह क्या होता point of convergence यह क्या होता point of convergence किसका तो यह हमारे पास real image होता और यह क्या होता यह भी real image होता तो point of convergence of कौनसी race reflected और refracted तो अगर obstacle से दूर जाने वाली race converge होती भी दिख जाएं तो जहां पर converge हो जाएंगी वो point क्या होगा converging beam वाला point होगा तो बच्चो यह है real definition of real image हम जितने भी ray diagram आपको बना के दिखाएंगे उन सब में चीज आपको दिखाई भी पड़ेगी और केवल उसी से आप पहचान सकते हो तो आप बात करेंगे हम लोग virtual image की तो virtual image कै है आपको पता है image जो है वो दूर जाती ही रेज से defined होगा बिलकुल सही बात चलते हैं तो virtual में जो रेज होंगी वो diverge होती ही आपको फील होंगी suppose दूर तो जा रही है लेकिन इनके बीच का diameter increase हो रहा है देखे फैल रहे है तो फैल लेंगी तो जिस point से आपको फैलते भी मैसूस हो रही है वैसे यह start यहां से होई है जब back produce करेंगे back इनको trace करेंगे तो हमको पता चलेगा कि यह point of divergence है क्या यह point of divergence of कौन सा यह reflected या refracted raise लेकिन यह point of divergence समारना इस बार virtual image कहा जाएगा क्या कहा जाएगा यह virtual image तो इस obstacle से इस obstacle से अगर दूर जा रही थी तो इनको back produce करके देखेंगे कहां से feel हो रही है कि diverge हो रही है हमको इसा feel हो रहा है कि यहां से diverge हो रही है तो वो हमारा virtual image point होगा यहां पे कोई ऐसा होगा ही नहीं point बस हमको feel हो रहा है कि light ऐसा feeling आ रहा है कि जैसे यहां से diverge हो रही है तो इसलिए उस उनको हम लोग virtual image कहेंगे उस point को virtual image कहेंगे यह इस तरब भी दिखाई जा सकती थी ऐसा यह भी तो इससे दूर जा रहे है इस obstacle से तो आपको इस तरब फिर यह back produce करनी पड़ेंगे तो यह हमारे पास virtual image होगा image virtual क्योंगे diverging beam है diverging कौन सी reflected या refracted ray reflected या फिर refracted rays यह बाते हमको याद रखनी कि reflected या refracted ही image बना सकती है अगर reflected या refracted converging है तो real image diverging है तो virtual image इसी तरह से object में अगर diverging diverging होगी तो क्या होगा diverging beam होगी या diverging incident ray होगी तो virtual object और convert सारी अगर diverging incident ray होगी तो real object और diverging converging incident ray होगी तो virtual image तो यह definition है मारे पास अब मैं आपको एक छोटा सा example लेने वाला हूँ अब आप उस छोटे सा example सिर्फ object के real या virtual होने को समझ सकते हैं तो यह एक number अगर आप इतनी सारी बाते याद रखते हैं तो एक number question एक number तो आपका बिल्कुल board में पका ही हो गया क्योंकि एक optics का question जरूर देते हैं और उसमें यह जरूर पूछते हैं कि बताओ इसमें से यह image real होगी की virtual तो image यह object कोई भी real वर्चुल पूछे आपको बिल्कुल डरना नहीं मालो यह हमारे पास एक lens है सपोज हमने यहां से एक image बनाए यह आप से ray डाली और यह lens ने इनको यहां जाके again converge कर दिया हमसे कोई पूछे A और B में से कौन सा object कौन सा image इसमें कई सारे सवाल पूछ सकता है हमसे पहला सवाल पूछेगा कि इसमें object कौन सा image कौन सा है A या B में से कौन सा object कौन सा image दूसरा सवाल पूछ सकता है यह कैसे object image है मतलब यह real या virtual में से कैसे है तो पहले A की बात करेंगे obstacle हमारा यह है A से beam A obstacle की तरब जा रही है और कैसे जा रही है diverge होते हुए तो incident रही होई यह इससे दूर जा रही है तो यह refracted ray रही है वापस नहीं लोटी है दूसरे medium में पार कर गई है तो यह refracted ray होंगी और यह कौन सी है incident ray तो सबसे पहले तो हमको यही decide करना पढ़ेगा कि incident कौन सी है और refracted कौन सी है क्योंकि जब तक हम यह नहीं बता पाएंगे incident या refracted कौन सी है तब तक object image नहीं बता पाएंगे अब यह पता चल गए तो object image आसानी से बता सकते हैं object incident ray से decide होता है तो यह हमारे पास object हो गया और refracted किससे defined होता है इमेज इमेज को, तो यह हमारे पास इमेज होगी, तो B इमेज होगा और A object होगा, question एक किलिए होगा, दूसरा question, यह सब लिखते रहना है बच्चों आपको, दूसरा question क्या पूछेगा आप से, इन में से real कौन है, virtual कौन है, मतलब यह real यह virtual है, यह real यह virtual है, तो आप देखें, वाप diverging incident रे किसको define करती है, real object, देखो मैंने आपको बोला था, diverging incident defines real object, ठीक है, वो लिख लेना है आपको, नहीं तो फिर आप भूल जाएंगे, यह कौन सी है, refracted ray, refracted ray अगर converging है, तो कैसा बनाएंगी, कैसा बनाएंगी, real image, तो इस lens ने इस real object का ही real image बना दिया, एक और question आपके सामने, बड़ा सा चग question है, आपको समझ आएगा, इस बार मैंने यह light ray डाली, अगर यह obstacle नहीं होता, means यह lens नहीं होता, तो यह light ray यहाँ जाती, बट अब यह है, यह diverging lens होता है actually में, तो यह और इनको थोड़ा सा, फैला के यहाँ पहुचा देगा, ऐसा, तो इस obstacle की तरफ कौन सी आ रहे हैं, यह वाली ray, और कैसी है, converging, तो इसको हम P कहे दें, इसको Q कहे दें, हमसे पूछ सकता है कि P और Q में से कौन सा object, कौन सा image, पहला सवाल, तो पहले decide करें, incident कौन सी है, तो incident यह रही, incident race किसको define करती है, object को, मींस यह तो decide हो गया कि object ही है, clear हो गया, और यह वाली race, यह इस obstacle से दूर जा रही है, तो कौन सी हो गई, refracted race, refracted इसलिए क्योंकि पार करके निकल रही है, refracted race, अब आप देख सकते हैं कि यह दूर जा रही है, तो यह refracted race हुई, लेकिन कौन सी हैं यह, converging, converge होते हुए, फील हो रही है, इसलिए हमारे पास real, अब यह refracted race है, तो image ही बनाएंगी, अगर converging है, तो फिर real बनाएंगी, तो देखिए, object तो यह हो गया, और इसका real image बन गया, लेकिन object है कैसा, incident ray कैसी है, converging, incident ray कैसी है, converging, तो converging incident ray, virtual object बनाती है, यह आपको बता चुके हैं, तो यह virtual object हुआ, और यह real image हुआ, तो virtual object से भी real image बन सकता है, इससे हमने कई चीज़ें सीखी, जनरली हमको एक misconception रहता है, 10th standard में, कि यह lens कभी real image नहीं बनाता है, देखा मने, तो एक misconception हमारा दूर हुआ, दूसरा misconception यह है, कि अगर हमारा object ही virtual होगा, तो फिर image real नहीं होगी, जनरली हमारे दिमाग में यह कि अगर object ही imaginary है, virtual है, तो फिर उसका image तो पक्का imaginary होना चाहिए, लेकिन ऐसा भी नहीं है, virtual object से भी real image मिल सकता है, तो object और real, object और image के real या virtual होने के लिए, आप अपने दिमाग से मत सोचिए, कि जो हमको feel आए कि नहीं, virtual object है, तो virtual image बनेगा, ऐसा कुछ नहीं होता है, real या virtual होने के जो parameter मैंने बता हैं, आपको वही याद रखना है, मतलब incident ray या refracted ray, कैसी incident ray या कैसी refracted ray, ये चीज़ आपको बताएंगी, ये चीज़ें आपको decide करेंगी, कि object कैसा है या image कैसा है, right, तो ये बाते हैं हमको याद रखनी हैं, और इनको याद करेंगे हम लोग, और इसके बाद हम lecture के अपने content में वापस आते हैं, reflection या reflection में, तो सबसे पहले 10th standard में, reflection of light के बारे में पढ़ते हैं हम लोग, तो बच्छोब हम लोग अपना chapter स्टार्ट करते हैं, reflection of light, तो reflection of light को सबसे पहले defined करना चाहिए, क्योंकि कोई भी चीज़ पढ़ने से पहले, हमें उसकी definition आना चाहिए, अगर हम उस चीज़ को defined ही नहीं कर पाएंगे, तो फिर उसके बारे में जानने से कोई फायदा नहीं, या उसके बारे में अच्छे से नहीं जान पाएंगे, actually जो definition होती है, बहुत सारे experiment, बहुत सारे observation के बाद हो defined कर जाता है, एक सार्प criteria होता है statement का, तो अगर उस सार्प criteria of statement को आप पढ़ेंगे और उसके अंडरन में आप study करेंगे, तभी वो चीज़ें valid रहेंगे, आप अगर अपनी तरफ से कोई definition बना दोगे, तो आपके पास ना उतने experiment थे, ना उतने observation थे, तो इसलिए आप लोग जो अपने मन से लिखोगे, वो गलत ही लिखोगे, तो इसलिए जो हमारे पास definition होनी चाहिए, वो सार्प definition होनी चाहिए, और definition अगर आपकी सार्प accurate है, तो फिर आपको पूरे number मिलने चाहिए, आप उसके पूरे हगदार है, तो reflection of light का मतलब समझे, suppose यह कोई हमारे पास एक interface है किसी medium का, आप यहाँ पर कोई light की एक ray आके यहां से incident होती है, इस point पे incident होती है और incident होने के बाद यह इस तरह से लौट जाएगी, तो अगर कोई भी beam इस तरह से आई, इसे बहुत सारी rays हो सकती है, अभी यह beam है, और ऐसे यह वापस भी लौट गई, ऐसा, तो इसको हम कहेंगे reflection of light, क्या कहेंगे, वापस उसी medium में उसी speed से लौट जाए, तो उससे reflection of light, ध्यान रखना मैं क्या कह रहाँ हूँ, उसी medium में, same medium में, same speed से वापस लौट जाए, तो अगर यहाँ पर frequency f है, तो यहाँ भी frequency f रहेगी, यहाँ पर wavelength lambda है, तो यहाँ पर भी wavelength lambda रहेगा, ना frequency change हुई, ना तो wavelength change हुआ, तो जब frequency और wavelength ना change हो, ना medium change हो, तब उससे reflection of light कहेंगे, हम लोग जो भी definition पढ़ेंगे, वो physics के parameter के point of view से सीखना चाहिए हमको, यह हम सीखेंगे उनसे, तो ना frequency change हो, ना wavelength change हो, ना medium change हो, तो जिस medium में, जिस frequency और जिस wavelength से incident ही, उसी frequency यह, उसी wavelength से, उसी medium में वापस rebounds हो जाए, तो जिस phenomenon of light is known as reflection of light, तो definition क्या होगी, वेन अ beam of light rebounds back in the same medium with the same frequency and same wavelength, then it is known as reflection of light, यह हमारे पास दो टाइप का होता है, reflection भी दो टाइप से होगा, एक होगा regular reflection, एक होगा irregular reflection, हमको regular reflection ही पढ़ना है, जान लेते हैं क्या होता है, regular reflection का मतलब यह एकदम smooth surface होगा, जिक जैक नहीं होगा, तो कोई भी beam आएगी यहाँ पर, अगर माल लो parallel beam हमने यहाँ पर डाल दिया है, तो यह parallel beam ही वापस जाएगी, मतलब इसमें बहुत सारी रेग आएगी, और जिस तरह से आएँ थी यह उसी तरह से वापस चली भी जाएगी, तो पर्लल आएँ, पर्लली चली गएँ, तो इसको हम कहेंगे regular reflection, क्या कहेंगे regular reflection, आप लिख सकते इनकी definition, वेन पर्लल इंसिदेंट ट्रे, पर्लल इंसिदेंट beam, रिबाउंस बैक, इन फ़र्म आप पर्लल बीम, तो पर्लल इंसिदेंगे, तो पर्लल इंसिदेंगे, तो एक माल लो, यह यहां reflect होगे, वापस चली गई, यह वाली ऐसे चली गई, और यह वाली तो ऐसे चली गई, तो यह scattered होगे, पर्लल आएँ, बट आफ्टर reflection यह scattered होगे, इस इस नोन इस irregular reflection, क्या कहेंगे इसको, irregular reflection, अभी हम chapter के अंदर गुसे नहीं, लेकिन उससे related, basic basic जानकारी हमको आना जरूरी है, इनके बीना हम उस chapter के बारे में कुछ नहीं सीख पाएंगे, तो यह हो गया reflection, अब law of reflection की बात करेंगे, हम बात करेंगे अब law of reflection के बारे में, law of reflection, यह हमारे पास दो basic law है, इतने ही sufficient है, आप सोचों के सर दस क्यों नहीं बनाएं, जरूरत ही नहीं थी, तो आप समझिये जरा, सपोज यह हमारे पास कोई plane surface है, और यहाँ पर एक light ray, straight light रहेगी है, ray रहेगी कोई, और सपोज यह angle हमारा incident है, यह point, जिस point पर टकराएगी, वो point of incident, यह incident ray हो गई, क्योंकि यह obstacle की तरफ हारी, जिस point से टकराएगी, वो point of incidence हुआ, जिस point पर आपने normal draw किया, यह normal on the point of incidence, और जो ray वापस चली जाएगी, ला यह कहता है, कि जो incident ray इस पर डाली जाएगी, वो वापस भी लोटेगी, और उतना ही angle बनाते भी लोटेगी, जो आई होगा वो हमारे पास angle of incidence होगा, क्योंकि यह incident ray normal के साथ बनाती है, इसलिए इसका नाम होगा angle of incidence, और जो R होगा, वोगा angle of reflection, ठेक बच्चो, तो इसका हम फ़स्ट ला लिखना शुरू करते हैं, पहले तो समझते हैं, इसका statement क्या होना चाहिए, तो incident ray और reflected ray, यह हमारे पास वापस चली गई है, उसी medium में, same speed, same wavelength, अगर हम कहें, तो अगर इसकी V speed है, तो यहाँ पर भी यह V speed से जाएगी, यहाँ पर F frequency और lambda wavelength है, तो यहाँ पर भी F frequency और lambda wavelength रहेगा, same frequency, same wavelength, उसी medium में चली गई, तो इसलिए इसका नाम होगा reflected ray, reflected ray, तो यह चीज़ें बहुत किलियर होनी चाहिए हमारी, यह point of incidence है, तो first law जो होता है, वो यह बताता है कि यह सारे एकी plane में है, यह incident ray, यह reflected ray, और यह normal, इस point पर जो normal डाला गया है, यह, यह normal point, वो क्या होना चाहिए, यह सब एकी plane में होने चाहिए, ऐसा नहीं कि यह इस plane से चिपकी, और यह इस plane से बाहर आ जाए, यह इस plane से यह बाहर आ जाए, यह बाहर आ जाए, यह ना, यह तीनो क्या होने चाहिए, कैसे होने चाहिए, तीनो एक ही plane में होने चाहिए तो first law होना चाहिए incident ray, reflected ray lie on the same plane तो incident ray आप अपने statement में लिख लिजे incident ray reflected ray and normal on the point of incidence and normal on the point of incidence incidence all lie in the same plane all lie in the same plane तो यह हमारे पास first law होगया अब इसका देखते हैं दूसरा statement तो दूसरा statement क्या होगा? दूसरा statement यह कहता है कि यह जो angle of incidence है angle of incidence है वो angle of reflection के equal आएगा मतलब चितना angle यह होगा उतना ही angle यह होगा यह always valid रहेगा जब भी reflection होगा यह change नहीं होगे वालब इन loss में जो दो point हैं इनका कभी भी violation नहीं होगा all time यह true होगे तो यह law of reflection है इस chapter में हम law of reflection के बारे में पढ़ेंगे और अभी हम थोड़ा से आपको जानकरी plane mirror में देते हैं अलगी plane mirror के question कम आपको मिलेंगे लेकिन card mirror पे ज़्यादा मिलेंगे पर फिर भी हम लोगों को law of reflection थोड़ा सा और सा अच्छे से clear हो और plane mirror का भी concept clear होना ही चाहिए तो reflection through plane surface reflection through plane surface तो बच्छो reflection through plane surface में हमने law of reflection जो पढ़े हैं वही applicable होंगे हम लोग image trace करते हैं tracing of image कैसे trace करते हैं वैसे तो यह suppose हमें पास plane mirror है यह इसके सामने एक object है आपके घर में suppose यहाँ पे एक mirror लगा हो था और मैं उसके सामने खड़ा हो जाता हूँ तो मेरा mirror में image बनेगा बिल्कुल वैसा ही बनेगा जैसा कि मैं हूँ अगर मैं जित answer हूँ तो जित answer ही उसपे दिखाई पड़ेंगे तो बच्छो यह mirror है इसके सामने object है यह अपनी सकल देखेगा कैसे देख पाएगा और उख कहां होगा real होगा कि virtual होगा इन चीजों को मैं द्यान देना पड़ेगा एक question भी हमसे पूछ सकता है कि real होगा कि virtual होगा किस जगे पे होगा तो यह जो object है कोई भी object होगा उससे बहुत सारी rage इदार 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 चारों तरफ निकलेंगी बहुत सारी infinite number of rage होगी बट हम सब को तो नहीं बना सकते सब को बनाना impossible है तो हम क्या करेंगे कुछ minimum number of rage बनाना चाहेंगे minimum का मतलब है जितनी कम से कम rage हम लोग बना सके तो generally हम दो भी बनाएंगे तो भी चल जाएगा अब दो से कम एक से काम नहीं चलेगा क्यों नहीं चलेगा अब एक रे को देखके तो नहीं बता पाऊगे कि यह diverging है या converging क्योंकि रे optics है और यहाँ पर object image बनाना होगा तो उसके लिए definition आनी चाहिए incident और reflected की कि वो diverging है या converging है तो इसलिए कम से कम दो रे हो ताकि हमको अंदाजा लग पाए कि यह race diverging है या converging है तो at least अपनको दो race आपको बनाना ही पड़ेंगी तो कोई भी आप दो बना सकते हैं कहीं पर भी डाल सकते हैं मैंने एक रे इधर डाली दूसरी रे इधर डाली बहुत simple कम अब जिन दो पॉइंट पर यह जाके हीट हुई उन दोनों पॉइंट को हम incident पॉइंट कहेंगे अब incident पॉइंट हुआ तो यहाँ पर हम एक normal डाल देंगे यहाँ पर भी normal डाल देंगे यह normal किस पर होंगे इस surface पर होंगे लेकिन किस पॉइंट पर जहाँ पर यह हीट हुई तो जितना यह incident एंगल है उतने एंगल से यह क्या होंगे reflect भी होंगी तो यह ऐसे वापस back चली जाएंगे इसमें भी अगर यह थीटा था तो इधर भी थीटा रहेगा यह वाला इसी तरह से यह alpha होता तो यह alpha एंगल बनाते हुए ऐसे वापस लौट जाती है रहे same medium है क्योंकि यहाँ पर हम लोग reflection ले रहे हैं तो यह कैसी रहे हो गई अब 2 ray लिया था तो हमें पता चल गया क्योंकि यह कैसी दिख रहे हैं diverging तो at least आपको दो तो लेनी ही पड़ेंगी तो यह हमको ऐसा feel हो रहा है जैसे इस point से जाके diverge होती ही feel हो रहे ही तो जहाँ से diverge होती ही feel हो तो वो हमारे पास image हो गया क्या हो गया? image और जहाँ से incident रहे feel हो रहे ही पोजिट में भी theta रहेगा ठीक है? यह theta है यह इस पर perpendicular है तो यह angle 90-theta हुआ यह theta यह इस पर perpendicular था तो यह भी 90-theta हुआ similarly यह alpha है तो इसके opposite में यह normal था यह alpha है यह alpha है तो यह भी alpha होगा यह 90 है तो यह 90- alpha होगा यह total 90 है इधर alpha तो इधर भी 90- alpha अब आप ज़राद दोनों triangle को देखे इस बड़े वाले को भी और इस वाले triangle को यह theta है तो यह भी obviously theta ही होगा और यह alpha है तो इधर भी alpha होगा यह theta है तो इधर theta इस अब आपको geometry आती होगी और इधर alpha यह theta यह theta यह 90-леem ¿ laada y é 90- circa- elected 90-e19- Eight- इनमें से एक line common है, दोनों triangle में eeg line common है और तीनो angle बरावर हो जाए, तो फिर सब कुछ म defenses equal हो गया यह length इसके equitable हाएगी यह length इसके allow और यह length इसके equal हाएगी मेरा concentration इस चीज पर ज़्यादा रहेगा यह कौन सील लेंट है मैंने ये इंगल ये इंगल बरावर लिया इसका मतलब ये इस पर नॉर्मल होगी ऐसा तब होगा जब ये और ये पैरलल होगी तभी ये और ये इंगल बरावर होगी मतलब ये रेज होगी वो नॉर्मल होगी इस ऑफस्टेकल पर एक चीज बस हमको याद रखना है ये सब इतना हमें ना भी याद रहे तो भी काम चल जाएगा ये सपोज M पॉइंट है O से M तक की जो डिस्टेंस रहने वाली है वही M से I तक रहेगी ऐसा क्यों होगा क्योंकि सारे एंगल सेम है और एक इन में से लाइन कॉमन है तो यूं कह सकते हैं कि ऑफस्टेकल तक की परपेंडिकुलर लेंथ और ऑफस्टेकल से फिर इमेज तक की परपेंडिकुलर लेंथ दोनों एक को लाती प्लेइन मिरर के लिए, तो आपको इतना सारक कभी भी रे डाइग्राम नहीं बनाना पड़ेगा, बस एक लाइन में सीख लीजिए, हमारे पास यह अबजेक्ट है, सपोस्स हमें यह भी न पता है, यह लाइन भी गिवेन है, हमको एक मिरर बनाना है, इसके सामने कोई अबज डाल दिया, विल्कुल सिंपल, इसी लाइन को आगे बढ़ा दीजिए, अबजेक्ट से जितनी लेंथ यह है न, उतनी लेंथ इधर ले लीजिए, यह हो गया, यह इसका इमेज हो गया, यह अबजेक्ट हो गया, यह इमेज हो गया, बस बात खतम, आपको कोई रे डाइग् होके वापस जाएगी, तो आपको फिलिंग देगी, कि यह सब रे इसी पॉइंट से जा रही थी, कहीं पर भी कोई भी रे डाल के देखो आप, जितनी भी इस ऑब्जेक्ट से इस ऑप्स्टेकल पर रे ठकराएंगी जाके इंसिडेंट होंगी, वो सब आप्टर रिफलेक् पर अब्जेक्ट उतनी दूर पर इमेज बनाना है हमको, बत पास खतम, लेकिन कौन से, कौन सी डिस्टेंस, पर्पेंडिकुलर डिस्टेंस, और कोई डिस्टेंस मत बनाईएगा, पर्पेंडिकुलर डिस्टेंस, तो एक और बेतरीन सवाल लेते हैं आप है, अगर हमसे को कि इसका image बनाओ, तुम को ओ, अब तो इसमें हम इसको कहीं से मिलाएंगे, object से इस plane mirror को, तो कोई भी ray तो इस पे perpendicular हमें दिखी नहीं रही है, पूरी boundary में यहां से शुरू करके यहां तक कोई भी ray हम जो भी यहां डालेंगे, तो कोई भी इस पे perpendicular नहीं है, तो मत होने दिजे, no problem, क्या करोगे, हम इस plane mirror की line को और trace कर दें, कर दिया, अब यहां से perpendicular डाल दो, और इसको आगे बढ़ा दो, यह m point कहें तो, यह distance अगर x है, तो इतनी x distance पर हमको यह image मिल जाएगा, बिना किसी ray diagram के हम इनने बना दिया, आप भी बना सकते हो, अब अगर आप डाल भी दो, कि सर अब तो ray diagram सही बनाएगे, तो बना लो, तो भी बन जाएगा, यह जब reflect हो के लोटेगी, तो ऐसे लोटेगी, किसको follow करते हो, law of reflection को, angle of incident, angle of reflection, आप इसको back produce करोगे, तो आपको ऐसे ही जाते भी फील होगी, इसी तरह से, जब इसको यहाँ डालोगे, तो यह भी law of reflection को follow करते भी जाएगी, angle of incidence, angle of reflection, लेकिन जब आप इसको back produce करोगे, तो ऐसे आपको feel आएगा, कि इसी point से जा रही थी, इसको देखोगे, तो यह भी ऐसे ही जाएगी, और आपको feel आएगा, कि यह इसी point से जा रही थी, जितनी भी ray इस पर जाएंगी वो सब ऐसे जाएंगी और जब आप उनको back produce करोगे तो इसी point पर आपको मिलती भी feel होगी तो इस तरह से हम लोग plane mirror के लिए ray diagram बनाना सीख गए कि जो भी obstacle है उसकी line को उपर नीचे खीज दीजिए object से उसपे perpendicular डाल दीजिए उतनी दूर पर image बना लीजिए बस हो गया यही concept इसमें एक हमारे लिए sufficient है ठीक है हम लोग इसमें और भी कई सवाल पूछ सकता है कोई आप से वैसे 10th board में तो नहीं पूछेगा पर फिर भी पूछ दे कि अगर यह हमारा mirror है और इसकी तरब कोई object भागने लगे 2 meter per second से तो बताओ इस image की speed क्या होगी पूछ सकता है तो आप अगर यह 2 meter per second होगा तो यह भी 2 meter per second होना चाहिए क्या हमेशा 2 meter per second होगा पता नहीं तब आपको देखना पड़ेगा यह जो position है object की mirror से और यह जो position है image की mirror से उसको position of image with respect to mirror कहेंगे और इसको कहेंगे position of object with respect to mirror यह दोनो numerically equal है लेकिन एक left side है तो दूसरी right side है तो position object की और image की position mirror के respect में दोनो equal and opposite है इसका rate change कर देते है position of object with respect to mirror का rate change तो displacement का rate change क्या होता है बच्छो velocity rate change of image with respect to mirror तो यह हो गई velocity of object with respect to mirror और यह हो गई minus velocity of object with respect to mirror equal आएगा opposite भी आएगा तो आप mirror पे बैठ जाओ with respect to mirror का मतलब है आपको mirror से बैठ के ऐसा दिखाई पड़ेगा mirror से बैठ के देखो यह आपको अगर 2 meter per second से नजर आ रही है तो यह उसका उल्टा नजर आएगी मतलब यह अगर right side है तो यह left side होगी 2 meter per second बहुत सारे case किया जा सकते हैं इसमें तो यह simple सी एक बात थी अब मैं आपको यह बताना चाहता हूं यहाँ पर इस optics में जो सबसे important चीज है यह सारी object image तो यह important थे और जो सबसे important है इसका part वो है sign convention क्या sign convention अक्सर बच्चे sign convention में confused रहते हैं तो हम आपको बता देते हैं sign convention आ sign convention बहुत ध्यान से समझो मालो यह हमारे पास obstacle है इसके साथ और भी कई सा obstacle हो सकते हैं यह हो सकते हैं यह इधर इधर कहीं पर भी लेकिन अगर अभी हम reflection या reflection यहां से consider कर रहे हैं तो इनको और इनको बूल जाएंगे या फिर जब हम इसको consider कर रहे होंगे तो इनको इनको हो रहे होंगे तो भी हमको एक-एक को ले करके solve करना होगा sign convention तो हमें multiple भी मिल सकते हैं लेकिन जब हम किसी एक में reflection यह reflection ले रहे हों तो जो हमने किसी दूसरे में sign convention लिया था उस सब को भूल जाएंगे हम सिर्फ एक पर concern एक टाइम पर एक ही पर concern करेंगे हमारी बात याद रहेनी चाहिए एक टाइम पर एक ही concern यह obstacle है तो जो obstacle की तरफ जाने वाली ray होती है कोई भी ray जो इसकी तरफ जाएगी वो incident होगी और जो इससे दूर जाएगी वो reflected होगी reflected इधर refracted इधर होगी यह होगी refracted और इधर आएगी तो वो reflected होगी तो sign convention जो होगा वो हम लोग इसके according लेंगे जो sign convention होगा वो हमेशा incident ray के along लेना तो मालो obstacle यह है और ray इधर जा रहे ही तो यह direction हमारी positive होगी तो इसको हम लोग positive direction कहेंगे क्या कहेंगे इसको positive direction और देखना कहां से होगा हम यहाँ पे बैठके देखेंगे observer के बिना तो सब कुछ अदूरा है हम लोग obstacle के उपर बैठ जाएंगे यह obstacle है हमारे पास obstacle मतलब कुछ भी lens, bridge, mirror कुछ भी obstacle के उपर बैठके देखेंगे obstacle के उपर बैठके देखेंगे और इस direction में कोई चीज right side जाती भी दिखेगी तो positive और left side आती भी दिखेगी तो negative इसी तरह से हम उपर की तरफ इसको मलोग principal axis भी कहेंगे आगे चलके क्योंकि हर एक obstacle की कोई principal axis होती है तो इसको मलोग principal axis कहेंगे जो principal axis से उपर की तरफ चीज़े ली जाएंगे वो positive और जो नीचे की तरफ ली जाएंगे वो negative ये बात हमको ध्यान रखना है ये हमारा main sign convention है आप इसको use करके हम छोटा सा question करते हैं उसमें sign convention देखते हैं suppose ये object था एक रह यहां गई दूसरी यहां मालो ये mirror होता तो ये वापस लोट जाती और जब वापस लोट जाती तो इसका image कहीं यहां मालो बन जाता ये object ये image incident किदर जा रहे हैं इस तरफ तो ये positive direction होगी हमको यहां पे खड़े होके देखना है obstacle पे बैठना है तो obstacle पे बैठ करके ये यहां पे mirror लिया था तो mirror पे बैठ के जब object को देखोगे तो आपको इधर देखना पड़ेगा जब आप यहां बैठ होगे और object को देखोगे तो उस तरफ देखोगे बतलब आप ulti direction में देख रहे हो इस तरफ जा रहे हो तो ये negative होगा तो m से o जब direction लोगे m से o जो distance होगी वो negative ली जाएगी इसी तरह से जब इसी obstacle बैठ के i को देखोगे तो आप किदर देखना पड़ेगा आपको इस तरफ ये कौन सी तरफ है जो positive direction था ये कौन सी तरफ था इस positive का उल्टा ये positive के along है तो जब हम m से i देखेंगे तो कैसा होगा तब ये positive आएगा तो कब positive लेना है कब negative लेना है अगर इस distance को object distance u कहें इसको image distance v कहें तो बताओ u को किस sign के साथ लेना पड़ेगा negative sign के साथ और v को किस sign के साथ लेना पड़ेगा positive sign के साथ तो यह concept है इसको मैं याद रखना है और बस अब एक निट में एक question और हम बड़ा important लेंगे आखरी question इसका suppose हमने यहाँ पर एक sphere ले लिया यहाँ पर हमने mirror ले लिया कुछ पॉलिस कर दिया और यह sphere ग्लास का बना हुआ है इसके अंदर कुछ material है ग्लास हमने इसमें एक light ray इधर डाली एक इधर टकराई एक ऐसे फिर यह ऐसे वापस इसमें कई सारी चीज़ें होई है multiple phenomenon हमको मिले यहाँ पर incident इसको A मान लो इसको B मान लो इसको C मान लो इसको P ले लो इसको Q ले लो तो यहाँ पर multiple reflection है या reflection हो रहे है मैंने आपको क्या बता है कि हमको एक time पर एक ही देखना है तो अभी हम A को लेंगे तो taking reflection A taking reflection at A अभी हम A की बात करें तो A पर केवल्ट reflection लेंगे तो यहीं पर बैठ जाएं और इसकी तरब जाती हुई rays को इधर positive direction ले लें अब A से अगर हम P को देखें देखना हमको A से ही है A से जब P को देखेंगे तो इस positive के opposite जाना पड़ेगा इसलिए यह negative distance ली जाएगी लेकिन A से B की तरब देखेंगे तो इस direction में जाना पड़ेगा यह कौन सी direction है positive तो मुझे A P जो लेना होगा वो इस बार positive लेना होगा अब इसका काम खतम अब इसका काम आएगा यहाँ पर क्या हो रहा है reflection हो रहा है तो इसलिए B पर reflection ले लो taking reflection at B अब जब आप B पर reflection लोगे तो यहाँ पर बैठना पड़ेगा आपको बैठेगे इस पर incident कौन सी यह किस direction में इस direction में तो यही positive हो गई जिदार incident रहे वही positive और वहीं पर बैठो तो जब आप यहाँ पर बैठ करके A को देखोगे B पर बैठके A को देखोगे तो बता उल्टा जाना पड़ेगा तो जब B से A को देखोगे तो हमको उल्टा जाना पड़ा मतलब negative अब B से अगर हम C जाए तो फिर हमें उल्टा ही जाना पड़ा तो फिर से negative तो देखो इसके लिए भी sign convention incident ray और refracted ray के लिए दोनों के लिए आ गया तो हमको sign convention incident ray और refracted दोनों के लिए अलाग अलाग देखना होता है अगला पार्ट कौन सा बचा C पार्ट यहां क्या हो रहा है गई पार करके निकल गई रिफ्रेक्शन हो गया तो taking रिफ्रेक्शन एट C ओके तो रिफ्रेक्शन C पे लेंगे तो यहीं पे पड़ेगा हमको incident इस तरफ है तो यह positive direction incident की direction को positive अब यहां से बैठ करके अगर हम C से बैठ के B को देखें तो हमें back जाना पड़ा C से बैठ के B को देखेंगे तो उल्टा जाना पड़ा उल्टा जाना पड़ा मतलब negative C से बैठ करके इसी positive direction में Q की तरफ जाएं तो तो हमको उसी direction में जाना पड़ा तो positive तो देख सकते हैं यहां पे sign convention अलग-अलग point के लिए अलग-अलग है तो हमको यह याद रखना है कि हमको जाना किदर है ठीक है उस obstacle की position का है obstacle की position पे बैठ जाएंगे incident की direction को positive लेंगे जो उस direction में पड़ जाए distance या उस direction में हमको distance जाना पड़े obstacle से तो वो positive और उस obstacle से किसी point तक अगर हमें ultra incident रहे के जाना पड़े तो वो negative तो इस तरह से हम लोग sign convention use करेंगे optics में sign convention सबसे ज़्यादा important है चाहे आप 10th की optics पड़ो या 12th की पड़ो तो 10th की optics में भी अगर ये आपको sign convention याद रहता है तो आपके लिए बहुत helpful होगा और बच्चो आज इतना इस lecture में आप complete कर लीजिए next lecture में हम लोग इसके next part को देखेंगे hope आपने इस video को enjoy किया होगा हमारे channel को like और subscribe कर दीजिए thank you very much